Hello guys, you are watching serial siyapaa, जहाँ पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। बात करते हैं टीवी सीरियल yehrishtakyakehlatahai के अपकमिंग एपिसोड की। तो शो की कहानी में आप देखने वाले हैं कि Akshara का जन्मदिन होगा और Abhira काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में होगी। उसे समझ नहीं आ रहा होगा कि आखिर वो अपनी माँ का बर्थडे एकदम स्पेशल अंदाज में कैसे सेलिब्रेट करे। इसी बात को देख कर के अरमान करने वाला है Abhira की मदद और वो देने वाला है उसको एक ऐसा सजेशन जिसे सुनकर Abhira बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगी। वह शुरुआत से ही यहाँ पर Abhira अपनी माँ से कितना ज़्यादा अटैच है ये हमें एपिसोड की स्टार्टिंग से ही पता है और दिखाया भी गया है। अब शो के कहानी में आप देखने वाले हैं कि जैसे जैसे Akshara का बर्थडे नज़दीक आएगा वैसे वैसे Abhira की जो टेंशन है वो बढ़ती जाएगी और वो सोचेगी कि वो कुछ ऐसा करेगी जिससे उसकी माँ हमेशा हमेशा के लिए उसकी यादों में कैद रहे। तभी अरमान करने वाला है उसकी हेल्प और करने वाला है उसको सजेशन और कहता हुआ नज़र आएगा कि तुम क्यों ना ऐसा कुछ करो जिससे तुम उनकी लाइफ एक दिन जी पाओ, इससे वो तुम्हारे पास भी रहेंगी। Abhira को ये आइडिया बहुत पसंद आता है। एज पर द सोर्सेस की माने तो अपकमिंग ट्रैक में Abhira खोलने वाली है Akshara के सामान की सारी पोटियाँ, जिसमें Akshara की साड़ी देखकर उसे अपनी माँ के साथ बिताए हर एक खूबसूरत लम्हे याद आने लगेंगे। और तभी Akshara यहाँ पर जिस तरीके से रेडी हुआ करती थी ठीक वैसे ही Abhira अपने आप को तैयार करेगी। इधर दिखाया जाएगा कि Akshara की बर्थडे के मौके पर Manish अपनी पूरी फैमिली को मंदिर ले जाने वाला होगा, जिसके लिए वो रूही को लेने आने वाला है। और जैसे ही Abhira यहाँ पर Akshara की तरह तैयार होकर के आएगी, अरमान उसे देखकर देखता ही रह जाएगा। शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि अरमान जैसे ही Abhira को नीचे उतरता देखेगा उसके मुंह से सिर्फ एक ही शब्द निकलेगा, वाओ सो ब्यूटीफुल। यानी कि यहाँ पर Abhira इतनी ज़्यादा खूबसूरत लगने वाली है, बिल्कुल अपनी माँ की जैसी, और वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगी। और अरमान उसे उसी मंदिर में लेकर जाने वाला है जिसमें Manish अपनी पूरी फैमिली को लेकर के जाने वाले हैं। साथ में कहानी में सबसे बड़ा ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब पीछे से यहाँ पर आइडेंटिफाई करना Abhira को बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। Abhira अरमान के साथ पूजा कर रही होगी और पीछे से Manish उसे देखेगा और Akshara कहकर के बुलाएगा। जैसे ही Abhira अपनी माँ का नाम सुनेगी वो फौरन पलटेगी और सामने Manish को खड़ा पाएगी। यहाँ Manish Abhira को और Abhira Manish को देख करके काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाएगी कि आखिर ये मेरी मम्मा का नाम कैसे जानते हैं। अब देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि क्या Manish को ये पता चल पाता है कि Akshara की बेटी Abhira है और कोई नहीं। देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग। वेल फिलहाल तो ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।